Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Jab Koi Apse Baat Na Kerna Chahe To Ye Kare. अक्सर ऐसा हमारे साथ हो जाता है कि कोई ना कोई हमारा करीबी हमसे नाराज़ हो जाता है और उस केस में ना हमें बहुत अकेलापन फील होता है। हम चाहते हैं कि हमारे बीच की सारी प्रॉब्लम्स जल्द से जल्द ख़त्म हो जाए और दोबारा से वैसे ही सिचुएशन आ जाए जहाँ पे हम दोनों एक दूसरे के साथ बहुत अच्छी तरह बात करते थे। अब कई बार ऐसा हो जाता है ना कि अगला इंसान आपकी कोई बात सुनने के लिए राज़ी नहीं होता, आपसे बात तक नहीं करना चाहता। तो इस केस में वापस दोबारा से सारी चीज़ें ठीक कैसे हो सकती है? हम खुद के अंदर, अपने अंदर किन बातों को चेंज करें जिसकी वजह से हम जो चाहते हैं ना वो सारी चीज़ें हम बड़ी आसानी से ठीक कर पाएँ। तो सबसे पहले आपको एक बात समझना है कि जब कोई भी इंसान आपसे नाराज़ होता है तो आपको अपनी गलती सबसे पहले मान लेनी है। जी हाँ, जब हम अपनी गलती मान लेते हैं ना कि हमसे कहाँ पे मिस्टेक हो गई, तो सामने वाले इंसान का खुद ब खुद 50% गुस्सा अपने आप ही कम हो जाता है और बाकी जो 50% गुस्सा रहता है ना वो उस बात का गुस्सा रहता है जिससे वो हर्ट हुआ रहता है। पर हर्ट होने वाली फीलिंग तब ख़त्म हो जाती है जब उस इंसान को आपकी ज़रूरत फील होती है और ये ज़रूरत तब फील होती है जब हम अपने अंदर कुछ पावरफुल चेंजेस ना कर लेते हैं। और ये चेंजेस आपको अपने अंदर करने के लिए आपको सबसे पहले ये करना है कि जब आप उस इंसान से बात करना चाहते हो ना तो आपको ना कुछ दिन तक उसे मनाने की कोशिश करना है। जी हाँ, अब तक मैंने वीडियोस में आपको ये बताया होगा कि आपको उस इंसान के पीछे नहीं भागना है, पर आपको ना 2 से 3 दिन तक उस इंसान को मनाने की कोशिश ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि ना जितनी बार आप उससे बात करने की कोशिश करोगे और आप उसे मनाओगे तो वहाँ पे ना आपकी एक एनर्जी का हिस्सा उसके पास जाता रहेगा और वो इंसान अपने अंदर पावरफुल फील करेगा। और ये सारी चीज़ें ना आपको इंटेंशनली करनी है और आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपको अपने अंदर इस फीलिंग को नहीं आने देना है कि मेरा किया गया सारा काम बेकार जा रहा है, वो इंसान मानने के लिए तैयार नहीं हो रहा है। जब आप 2-3 दिन तक उस इंसान को मनाने की कोशिश करोगे ना तो जाहिर सी बात है कि वो इंसान नहीं मानेगा। जी हाँ, वो इंसान नहीं मानेगा, बट आपको फिर भी ये एक्शन को लेना है। अब जब आपने इस एक्शन को ले लिया ना, 2-3 दिन उस इंसान को मनाया और उससे बात करने की कोशिश की ना, उसके बाद आपको पूरी तरह एक साइलेंट ट्रीटमेंट को अपना लेना है। जी हाँ, आपको चुपचाप होकर बैठ जाना। और इस चुपचाप होकर बैठने से आपको क्या फ़ायदा मिलने वाला है ना, ये आप सोच भी नहीं सकते। जब हम किसी इंसान के पीछे भागते हैं, जब हम अपनी एनर्जी का हिस्सा किसी इंसान के पीछे देते रहते हैं ना, तो वो एक अगला इंसान अपने अंदर एक पावर को फील करता है। वो एक ऐसी फीलिंग को फील करता है ना जहाँ उसे अपने खुद के ऊपर एक स्पेशल वाली फीलिंग फील होते रहती है, और जब वो उन्हें मिलता रहता है ना तो उन्हें बहुत अच्छा फील होते रहता है। बट सडनली किसी मोमेंट पे जब आप उनसे दूर हो जाते हो ना, तो उनके अंदर एक मिसिंग वाली फीलिंग आ जाती है। और ये मिसिंग वाली फीलिंग वो अपने भीतर तब फील करते हैं ना जब आप उनके आसपास नहीं होते, जब आप उन्हें मनाते नहीं हो। और जब आप उन्हें मनाते नहीं हो ना, तो वहाँ पे एक गैप आ जाता है और उस गैप में ना उन्हें एक अकेलापन सा फील होने लग जाता है। उन्हें ये फील होता है कि जो चीज़ें मैं पहले फील कर रही थी या कर रहा था वो अब मैं क्यों नहीं फील कर रहा हूँ, कहाँ है वो सारी चीज़ें जो अब तक मुझे स्पेशल फील करा रही थी। और उससे बाद में रियलाइज़ होता है कि वो स्पेशल फीलिंग आप उसे फील करा रहे थे, आपकी वजह से वो इंसान वो स्पेशल फीलिंग फील कर पा रहा था। और ऐसे करते करते ना कुछ टाइम बाद आप खुद नोटिस करोगे कि जिस इंसान से आप बात करना चाहते थे ना, वो इंसान खुद ब खुद आपके पास बात करने के लिए आ गया। जब हम किसी इंसान के पीछे भागते रहते हैं ना, उसे मनाने की कोशिश करते रहते हैं, तब अक्सर आप देखना कि वो इंसान हमसे और ज़्यादा दूर होते रहता है। पर जब हम थक कर हार कर अपने कामों में लग जाते हैं ना और ये कहते हैं अपने आप को कि छोड़ो अब जो हुआ सो हुआ, अब यहाँ से हम अपनी लाइफ में आगे बढ़ेंगे ना, वहीं से सारी सिचुएशन चेंज होती है। और ये सिचुएशन तब चेंज होती है ना जब आप अपनी ऊर्जा का पूरा हिस्सा, अपनी एनर्जी का पूरा हिस्सा अपने ऊपर लगा देते हो। अब तक जो एनर्जी ना आपकी दूसरे इंसान की तरफ जा रही थी ना, उसे आप समेट कर अपने पास ले आते हो। आपको सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि आपको कब तक अपनी एनर्जी दूसरे इंसान को देनी है और कब उस एनर्जी को पूरी तरह समेट कर अपने पास ले आना। आपको एक स्मार्ट पर्सन की तरह इन सारी सिचुएशन से डील करना भी सीख लेना, ताकि आपकी लाइफ में ना आप इन छोटी-छोटी सिचुएशंस को बड़ी आसानी से ना पार करके आगे बढ़ते जाओ। सो गाइस, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.